वेल, दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह गूगल पे एप्लीकेशन का कंटिन्यू बेसिस पे यूज करते हो ना तो भी आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि गूगल पे ने डीएमआई फाइनेंस के साथ मिलकर पर्सनल लोन की सुविधा उपलब्ध करवा दी है। इस लोन का नाम है सचेत लोन। ध्यान रखना आपको ये लोन बिना किसी इनकम प्रूफ और बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के प्रोवाइड किया जाता है। और मैं इनके ट्विटर हैंडल पे भी ले जाके दिखा देता हूँ। गूगल इंडिया ने ट्वीट किया है कि डीएमआई फाइनेंस के साथ मिलकर ये लोग लोन ऑफर कर रहे हैं। लोन स्टार्टिंग आपकी 15000 से हो जाएगी। और भाई यहाँ पे आपको पता है ईएमआई आपकी कितने से स्टार्ट हो जाती है, सिर्फ और सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपए से। लेकिन भाई देखो ये बात बिल्कुल आधी अधूरी है, जो लोग इस पे वीडियो बना रहे हैं ना वो भाई बिल्कुल भी रिसर्च नहीं कर रहे। तो मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। मैं अपना खुद का लोन अप्लाई करूंगा, उससे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन भाई देखो लोन अप्लाई करने से पहले ना एक चीज और मैं क्लियर करता हूं, क्योंकि अगर आप यूट्यूब पे सर्च करते हो कि Google Pay Se Loan kaise अप्लाई करें तो भाई वहां पे बहुत से लोग आपको पागल बनाते हैं। अब देखो वो करते क्या है मैं आपको बता देता हूं। अब देखो वो लोग क्या बोलेंगे, अगर आपको लोन अप्लाई करना हो तो यहाँ पे आपको ऊपर में एक इंस्टा मनी का सेक्शन मिल जाता है। अगर आप इंस्टा मनी से लोन अप्लाई नहीं करना चाहते तो इसको आप जैसे ही थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे यहाँ पे आपको prefer loan, money view loan, Cashi loan, five loan, मतलब कि आपको बहुत सारी लोन एप्लीकेशन मिल जाएंगी। वो लोग बोलेंगे ना आप इन एप्लीकेशन से जाके लोन अप्लाई करो। अब देखो इसका मैं आपको गेम बता देता हूं। जैसे आप गूगल पे एप्लीकेशन ओपन करके इन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करते हो, पहली बात तो भाई आपका कोई भी डायरेक्ट लोन अप्लाई नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी एप्लीकेशन है सारी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है। मान के चलते हैं मैं अपने डॉक्यूमेंट लेके गया गूगल पे के ऊपर। अब गूगल पे से मैंने यहाँ पे इंस्टा मनी से लोन अप्लाई किया, तो भाई देखो मैं आपको दिखा भी देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं जैसे गूगल पे पे आया, यहाँ पे मैंने अपना इंस्टा मनी ओपन किया, ठीक है। इंस्टा मनी अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ भाई। यहाँ पे गेट स्टार्टेड जैसी मैंने किया, अब ये मेरे को रीडायरेक्ट कर देगा इंस्टा मनी की वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हो इंस्टा मनी की वेबसाइट पे आ चुके हैं। अब मेरे को यहाँ से लोन अप्लाई करना पड़ेगा। अब देखो हुआ क्या, मैं गया था गूगल पे पे और मैं लोन कहां से अप्लाई कर रहा हूं, इंस्टा मनी से। तो भाई देखो गूगल पे ना यहाँ पे एक बीच में मीडिएटर का काम कर रहा है, उसके बाद जो भी कस्टमर है वो इनको रीडायरेक्ट करके लाके दे रहा है, क्योंकि भाई ऑब्वियस बात है इंस्टा मनी को कस्टमर चाहिए और गूगल पे को पैसा चाहिए, इसलिए भाई यहाँ पे गूगल पे बीच में मीडिएटर का काम करते हैं और उसके बाद जितने कस्टमर होते हैं उनसे वो कुछ ना कुछ कमीशन चार्ज करता है। तो भाई देखो मेरे तो सिंपल से कहना है, अगर आपको इन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करना है तो आपको किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से जाने की जरूरत नहीं है। आप चाहो तो डायरेक्ट इंस्टा मनी या फिर मनी व्यू एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से डायरेक्ट लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो फिर चलो दोस्तों एक बार मैं आपको बता देता हूं कि आप कैसे फ्यू मिनट्स के अंदर गूगल पे से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब देखो लोन अप्लाई करने के लिए ना एक चीज मैं आपको बता देता हूं, बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको कोई हो सकता है इस लोन का अप्रूवल ना दिया गया हो। तो भाई देखो जब आप गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करते हो, ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको तीन चीजें दिख रही होंगी, check your balance, see transaction history और ऊपर में आपको check your CIBIL score for free, आपको इस पे क्लिक करना है। ये मैं तब के लिए बता रहा हूं जब आपको यहाँ पे लोन का अप्रूवल ना आ रहा हो। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करते हो, अब देखो ये ना आपको सिविल की वेबसाइट पे ले जाएगा। अब ये रीडायरेक्ट कर रहा है गूगल पे से, तो यहाँ पे आपको गूगल पे को ना अपना सिविल भी बताना पड़ेगा। सिविल बता देने के बाद हो सकता है कि आपको यहाँ पे लोन का अप्रूवल दिया जाए, क्योंकि भाई देखो जब गूगल पे को पता ही नहीं है कि आपका सिविल कितना है तो भाई वहां पे आपको लोन का अप्रूवल देगा ही नहीं वो। सिंपली आपको चेक your CIBIL score पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन है वो डाल के आपको सिंपली कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपको अपने पैन कार्ड वगैरह की डिटेल डालनी पड़ेगी और अपना सिविल जो है वो चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है, हो सकता है आपको एक से दो हफ्ते का वेट करना पड़ जाए। उसके बाद जो आपको लोन का अप्रूवल है वो दिया जाएगा। लेकिन मेरे इस वाले फोन के अंदर मेरे को अस्सी हजार रुपए का लोन का अप्रूवल दिया गया है, तो मैं इसी से अप्लाई करूंगा। अभी हम इसको साइड रखते हैं। तो दोस्तों एक बार मैं आपको बता देता हूं कि आप एक्चुअल में कैसे Google Pay Se Loan Apply कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको सिंपली गूगल पे की एप्लीकेशन के ऊपर हो जाना है। एप्लीकेशन के ऊपर आने के बाद आपको इसमें लॉगिन कर लेना है अपने नंबर के थ्रू। लॉगिन करने के बाद आपको इसमें अपना बैंक अकाउंट वगैरह ऐड कर लेना है जिसके अंदर भी आप पैसा रिसीव करना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे आ जाओगे। नीचे की साइड आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपको सिंपली गेट ए लोन का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको सिंपली इसी को अप्लाई now पे क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट वाले पेज पे आप देख सकते हो हमको यहाँ पे इंस्टेंट लोन का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। ये लोन अमाउंट मेरा यहाँ पे मिनिमम दस हजार का रहने वाला है और मैक्सिमम ये मेरा आठ लाख तक जाता है। वहां पे मेरे को लोन पीरियड छह महीने से लेके चार साल तक का मिल जाता है। वहीं पे इंटरेस्ट रेट मेरा स्टार्ट हो जाता है तेरह पॉइंट निन्यानवे परसेंट से। तो अब यहाँ पे आपको सिंपली अप्लाई now वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों इस वाले पेज पे आपको अपने कुछ डिटेल कंफर्म करनी पड़ेंगी। सबसे पहले नंबर पे आप देख सकते हो मेरी ये ईमेल आईडी शो कर रहा है जो कि आपकी ऑलरेडी गूगल पे के अंदर रजिस्टर्ड होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर शो कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी इनकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे बेसिकली आपको अपना पिन कोड एंटर करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको बताना है कि आपका जो एरिया है वो इनके सर्विसेबल एरिया के अंदर आता है या फिर नहीं आता। तो भी आपको सिंपली अपना यहाँ पे पिन कोड एंटर कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपनी पैन कार्ड की डिटेल डालनी पड़ेगी। तो भाई सबसे पहले तो आपको अपना फुल नेम डाल देना है according to your PAN card. ध्यान रखना कुछ भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट वाले सेक्शन के अंदर आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डाल देना है। ये दोनों चीजें एंटर करने के बाद आपको इनकी जो भी टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करना है। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप भी बताना पड़ेगा। तो भाई आप यहाँ पे बता देना कि आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। लेकिन यहाँ पे मेक श्योर करना कि अगर आप सैलरीड सिलेक्ट करते हो या फिर अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट करते हो तो भाई यहाँ पे आपको मिनिमम अपनी सैलरी बीस हजार या फिर उससे अबव डालनी है। इससे लोन अप्रूवल के चांसेस भाई बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने सैलरीड पर्सन चूज कर दिया। अब यहाँ पे हमको नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपनी मंथली इनकम डालनी पड़ेगी। तो भाई जैसे मैंने आपको बता दिया था आप यहाँ पे मंथली इनकम बीस हजार या फिर उससे अबव डाल देना। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब दोस्तों इस वाले पेज पे आपको अपना जेंडर भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो ये बता देना मेल फीमेल जो भी हो आप अपनी मर्जी के हिसाब से बता सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो बेसिकली आपको अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है according to your PAN card. तो भाई जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ हो यहाँ पे आप एंटर कर देना। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपना करंट होम एड्रेस डालना पड़ेगा। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना, जो एड्रेस आपके आधार कार्ड में है वो होता आपका परमानेंट एड्रेस, और अभी जिस पोजीशन पे या फिर जिस भी मकान के अंदर आप रह रहे हो ना वो होता है आपका करंट एड्रेस। तो भाई आपको अपना करंट एड्रेस यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे आधार कार्ड के अकॉर्डिंग एड्रेस आ रहा है और यहीं पे आप नीचे में देख सकते हो आपको मिल जाएगा चूज रेजिडेंस टाइप, यानी कि आप जिस भी मकान के अंदर रहते हो वो आपका है या फिर वो रेंटेड है। तो भाई आप ही अपनी मर्जी के हिसाब से सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे आपको उसको टिक करना है। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है how long have you lived at your current address, यानी कि आप अपने करंट एड्रेस के अंदर कितने साल से रहते आ रहे हो। तो भाई वो ईयर और मंथ आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपना एम्प्लॉयमेंट डिटेल भी बताना पड़ेगा। तो भाई आपकी कंपनी का जो नाम हो वो नाम बता देना। उसके बाद आपको टोटल वर्क एक्सपीरियंस कितने साल का है वो आपको बता देना है। उसके बाद आपको दोबारा से नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे आपको वर्क एड्रेस का लोकेशन सिलेक्ट करने का भी ऑप्शन आ रहा होगा। तो भाई आप गूगल मैप के अंदर अपने वर्क एड्रेस का पिन कोड एंटर कर देना। पिन कोड डालने के बाद आपकी जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो आ जाएगी। उसके बाद आपको सिंपली उसको सिलेक्ट करके ऐड कंप्लीट एड्रेस पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा कंप्लीट एड्रेस है वो सारा हमारा आ चुका है। आपको सिंपली इसको वेरीफाई कर लेना है कि सही है या फिर नहीं है। अगर सही है तो आपको सिंपली सेव एड्रेस पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको अपना वर्क एड्रेस भी दिखाया जा रहा है। उसके बाद आपको सिंपली इसको भी कंफर्म करना है। अगर इसमें भी कुछ गलत होता है तो आप उसको यहां से एडिट कर सकते हो। इसके बाद आपको सिंपली इसको भी नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी सारी डिटेल को वेरीफाई करने के बाद हमको यहाँ पे मिनिमम दस हजार और मैक्सिमम अस्सी हजार रुपए के लोन का अप्रूवल दिया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं मिनिमम दस हजार का और मैक्सिमम अस्सी हजार रुपए का लोन अप्लाई कर सकता हूँ। देखो भाई जो आपके पास ये स्लाइडर दिख रहा है ना, इस स्लाइडर की मदद से आप ये जो लोन है वो आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हो। आपको जितने का भी लोन चाहिए वो आप सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे आपके सामने इनकी कुछ टर्म एंड कंडीशन आ रही होंगी, तो भाई आपको सिंपली इन तीनों टर्म एंड कंडीशन को यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये डीएमआई फाइनेंस हमको बोल रहा है कि भाई आप कुछ देर का वेट करो, जो आपकी एप्लीकेशन है वो रिव्यू में जा चुके हैं और हमको यहाँ पे नब्बे सेकंड का वेट करने का बोला जा रहा है। Please do not close the screen, आपको ये भी बोला जा रहा है आप इसकी स्क्रीन को क्लोज भी मत कर देना। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि हमको लोन अप्रूवल मिला या फिर नहीं मिला। तो दोस्तों यहाँ पे आप फाइनली देख सकते हो हमको यहाँ पे लोन का अप्रूवल दिया जा चुका है। हमारी ईएमआई यहाँ पे हर महीने की आठ हजार पिचानवे रुपए की बनाई जा रही है और हमारा जो यहाँ पे इंटरेस्ट है वो उन्नीस पॉइंट निन्यानवे परसेंट का लिया जा रहा है। जो हमारा लोन अमाउंट है वो एक लाख पच्चीस हजार रुपए का है और हमको यहाँ पे मिनिमम दस हजार का दिया गया है। आपने देख लिया था कि हमको यहाँ पे मैक्सिमम अस्सी हजार का लोन दिया जा रहा था, लेकिन हमारे डॉक्यूमेंट को दोबारा से वेरीफाई करने के बाद हमको यहाँ पे एक लाख पच्चीस हजार रुपए का लोन दिया जा रहा है। और हमारे पास लोन टेन्योर का भी ऑप्शन आ रहा है, हमको यहाँ पे मिनिमम छह महीने और मैक्सिमम अठारह महीने का टाइम मिल जाता है। भाई आप इनमें से कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हो जिसमें कि आप कंफर्टेबल हो। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके सामने लोन एप्लीकेशन रिव्यू करने का ऑप्शन आ जाएगा। हमारे सामने लोन अमाउंट आ रहा है एक लाख पच्चीस हजार रुपए का। फीस एंड चार्जेस के नाम पे हमको चार हजार चार सौ पच्चीस रुपए देने पड़ रहे हैं। मनी you receive के अंदर आप देख सकते हो एक लाख बीस हजार पांच सौ पिचहत्तर रुपए हमारे बैंक अकाउंट के अंदर डिसबर्स किए जाएंगे। हमने यहाँ पे एक लाख पच्चीस हजार का लोन अप्लाई किया, फीस एंड चार्जेस के नाम पे कुछ पैसे काट ले गए। उसके बाद एक लाख बीस हजार पांच सौ पिचहत्तर रुपए हमारे अकाउंट के अंदर क्रेडिट किए जा रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ ईएमआई आप देख सकते हो अठारह है, यानी कि आप समझ जाना हमने यहाँ पे अठारह महीने का लोन चूज किया है। उसके बाद मंथली ईएमआई हमारी आठ हजार पिचानवे रुपए की बनाई जा रही है और हमको यहाँ पे टोटल पेमेंट करना है एक लाख पैंतालीस हजार सात सौ दस रुपए।
यानी कि हमने टोटल लोन अप्लाई किया एक पच्चीस का, हमको टोटल मिल रहा है एक बीस पांच सौ पचहत्तर और हमको यहाँ पे टोटल रीपेमेंट करना है एक पैंतालीस सात सौ दस। तो भाई आप ही अपने हिसाब से देख लेना, मैंने आपको सारी चीजें यहाँ पे बता दी है। अब सिंपली आपको लोन लेने के लिए कंफर्म लोन पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारी एप्लीकेशन का स्टेटस है वो अप्रूव हो चुका है, लेकिन हमको यहाँ पे अपनी कुछ केवाईसी वगैरह करवानी पड़ेंगी। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारी केवाईसी वेरिफिकेशन है वो थोड़ी सी पेंडिंग में है और हमारा जो बैंक है वो भी हमको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। तो भाई आपको सिंपली अब स्टार्ट केवाईसी पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो हमको यहाँ पे एक सेल्फी लेने को बोला जा रहा है, तो भाई हम अपनी सेल्फी यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। आपको सिंपली टेक सेल्फी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके सामने आपकी सेल्फी आ जाएगी, आपको सिंपली इसको कंफर्म कर देना है। अब सेल्फी कंफर्म करने के बाद आप देख सकते हो हमको यहाँ पे अपना आधार कार्ड भी वेरीफाई करना पड़ेगा। तो वही इनबॉक्स के अंदर आपको अपने आधार कार्ड का नंबर फिल करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ कैप्चा आ रहे होंगे, वो कैप्चा आपको फिल करना है और नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे डीएमआई फाइनेंस की तरफ से आपका एक ई मैंडेट भी किया जाएगा, यानी कि जो भी हम लोन अप्लाई कर रहे हैं ऑटोमेटिक उसका हर महीने की ईएमआई हमारे बैंक से कटती जाए। तो भी आपके लिए यहाँ पे ई मैंडेट की फैसिलिटी भी लाई गई है। यहाँ पे आप देख सकते हो ई मैंडेट करने के लिए आपको डीएमआई फाइनेंस की तरफ से बोला जा रहा है। आप यहाँ पे नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड के थ्रू भी अपनी ईएमआई कंप्लीट करवा सकते हो। ईएमआई करवाने के लिए आपको सिंपली अपने बैंक का नाम दे देना है, यहाँ पे अपने अकाउंट का टाइप बताना है ना, सेविंग है या फिर करंट है। उसके बाद आपको अकाउंट नंबर दोबारा से कंफर्म करना है, आईएफएससी कोड यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अकाउंट होल्डर का नाम डाल देना है। ये सारी चीज डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे टिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा लोन है वो सक्सेसफुल अप्रूव हो चुका है। उसके बाद हमको यहाँ पे लोन का जो अमाउंट है वो भी हमारे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर किया जा चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो बोल रहा है हमको नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाएगा जब भी पैसा हमारे बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट होता है। तो भाई अब यहाँ पे आपको सिंपली एक से दो घंटे का वेट करना है, उसके बाद जो अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब देखो जब भी गूगल पे एप्लीकेशन आप दोबारा से ओपन करते हो ना, तो आपको यहाँ पे सिंपली लोन वाले सेक्शन के अंदर आ जाना है। लोन वाले सेक्शन के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पे ऑफर में नहीं, अब यहाँ पे आपको your loan पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो डीएमआई फाइनेंस की तरफ से जो हमारा लोन है वो एक्टिव दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमारी एक लाख बीस हजार रुपए का लोन यहाँ पे एक्टिव दिखाया जा रहा है। हमारे यहाँ पे ईएमआई अमाउंट चार हजार नौ सौ तिरसठ रुपए का है और हमारे यहाँ पे ड्यू डेट वगैरह भी दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे आपको सिंपली सी डिटेल पे क्लिक करोगे तो उस लोन की सारी डिटेल देख सकते हो और पे पे क्लिक करके आप ये लोन जो है यहीं से रीपेमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस Google Pay Se Loan Apply करने का। और भाई एक बार आप मेरे को कमेंट करके जरूर बताना कि आपको लोन का अप्रूवल मिला या फिर नहीं मिला। अगर नहीं मिला तो भाई इस वाले वीडियो पे आप क्लिक करके देख सकते हो कि कैसे आप घर बैठे बैठे ट्रू बैलेंस की मदद से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो।